कभी आपको बायोपिक करनी हो तो आप किसकी करना चाहेंगे?
हिंदुस्तान के किसी भी एक सामान्य माँ बाप की, क्योंकि जो भी इस मुल्क में अपने बच्चे को ठीक परवरिश करते हैं, पालते हैं, वो हर कोई एक बायोपिक डिजर्व करता है।
लॉकडाउन के दौरान बहुत से चर्चित वेब सीरीज ने सबका ध्यान अपनी ओर खींचा, लेकिन पिछले कुछ समय से थिएटर से लेकर ओटीटी प्लेटफॉर्म तक पे जिस कलाकार का डंका बज रहा है उसके नाम के साथ भले सुपरस्टार ना जुड़ा हो, लेकिन उसकी अहमियत इन दिनों किसी भी सो कॉल्ड कहलाए जाने वाले सुपरस्टार से कम नहीं है, और वो नाम है Pankaj Tripathi. पिछले कुछ वर्षों में Pankaj Tripathi ने अपने भिन्न भिन्न तरह के अभिनय से फिल्म जगत और दर्शकों के दिलों में अमिट छाप छोड़ी है। गैंग्स ऑफ वासेपुर से जो उनकी प्रतिभा का लोहा दिखना शुरू हुआ, वो न्यूटन, गुड़गांव, नील बटे सन्नाटा, स्त्री, मिर्जापुर से होता हुआ अब लूडो तक आ पहुंचा है, जहां अलग अलग तरह के किरदारों को बेहतरीन ढंग से निभाकर कहीं ना कहीं उन्होंने अपनी जगह कुछ बड़े सुपरस्टार से भी ऊपर बना ली है। अब एक बार फिर वो एक ऐसे प्रोजेक्ट के साथ छोटे और बड़े दोनों पर्दे पर नजर आने वाले हैं जो निसंदेह उनकी कला का एक और बेजोड़ नमूना साबित होने वाला है। जी हां, हम बात कर रहे हैं उनकी अपकमिंग फिल्म Kaagaz के बारे में। वो भले Salman Khan द्वारा प्रोड्यूस की गई हो, लेकिन फिल्म एक आम आदमी के जद्दोजहद की कहानी होगी जिसमें कुछ भी ओवर ड्रामेटिक जैसा देखने को नहीं मिलेगा, जो अक्सर Salman Khan की फिल्मों का एक महत्वपूर्ण पार्ट होता है। फिल्म यूपी के एक ऐसे आदमी की है जिसकी जमीन को धोखे से लेने के लिए कुछ लोगों के षड्यंत्र के कारण कागजों पर उसे मृत घोषित कर दिया जाता है और खुद को जीवित साबित करने के लिए उस आदमी को क्या कुछ करना पड़ता है वो इस फिल्म में देखने को मिलेगा। खुद को जीवित साबित करने के लिए इस आदमी को 18 साल लग जाते हैं और इस पूरी फिल्म में व्यंग के साथ साथ समाज और प्रशासन व्यवस्था पर एक सवालिया निशान भी लगता है। Pankaj Tripathi ने भले ही अलग अलग तरह के किरदार किए हों, लेकिन उन्हें गैंगस्टर वाले रूप में लोग काफी पसंद करते हैं। लेकिन स्त्री, नील बटे सन्नाटा और न्यूटन जैसी फिल्मों से उन्होंने अपने आप को उस गैंगस्टर वाले जोन से बाहर निकालने की कोशिश की है। हमने जब उनसे पूछा था कि यदि आपको कभी कोई बायोपिक करने का मौका मिले तो वो किसकी बायोपिक होगी, तब उनका जवाब था,
कभी आपको बायोपिक करनी हो तो आप किसकी करना चाहेंगे?
हिंदुस्तान के किसी भी एक सामान्य माँ बाप की, क्योंकि जो भी इस मुल्क में अपने बच्चे को ठीक परवरिश करते हैं, पालते हैं, वो हर कोई एक बायोपिक डिजर्व करता है।
पर आपको लगता है हमारी फिल्म इंडस्ट्री में एक आम आदमी पर बायोपिक कभी बनेगी?
तो नहीं बनेगी हमारी फिल्म इंडस्ट्री में, नहीं, हमारा समाज भी नहीं एक्सेप्ट करेगा, और कमाई नहीं, हमारे कोई देखने भी नहीं आएगा, हमारा समाज भी नहीं।
वो भी कमाएगी भी नहीं। वही वही।
मैं जो बायोपिक का, एक बायोपिक मुझे बहुत अच्छी लगी थी, करना चाह रहा था, वो सतीश जी ने डायरेक्ट की है, सतीश कौशिक सर, और शूटिंग पोस्ट में चल रहा है वो फिल्म, तो वो कर चुका हूँ मैं। बहुत ही खूबसूरत फिल्म है वो, Kaagaz उसका नाम है।
Kaagaz, ओके। तो उसमें आप लीड रोल में?
मैं लीड रोल में ही हूँ।
Very nice. कब रिलीज हो रही है?
देखो 1-2 महीने में पता चलेगा डेट।
और फाइनली अब इस फिल्म का पोस्टर रिलीज हो चुका है और फिल्म 7 जनवरी को ZEE5 पर रिलीज होने के अलावा उत्तर प्रदेश के कुछ चुनिंदा सिनेमा घरों में भी रिलीज होगी। तो दोस्तों इंतजार कीजिए इस फिल्म के ट्रेलर रिलीज का। इसी प्रकार की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।